बोल भूड के महान फिनेता राजेस खना राजेस खना साहिब के बारे में आपने कई किस्ते सुने होगा आपने भी सुना होगा कि राजेस खना साहिब को लर्किया खुन से खत लिख कर वेजा करते थे अगर राजेस खना साहिब जिस गारी में बेरते थे वो गारी छोर के च नहीं होंगे राजेस खना साहिब को साइद उस दिन जान चले जाता अगर अभीनित्री मुम्ताज नहीं होती तो जी हाँ इस बात बिल्कुल सही है इस बात बावन साल पुरानी है या यू कहले चे बात 1971 की है इस फिल्म के सुटिंग के दोरान राजेस खना साहिब को देखने के लिए एक दो सो नहीं बलकि लाखों का भीर जुट गया था और उस भीर में लोग राजेस खना साहिब को देखी नहीं रहे थे बलकि उनको छूने लगे थे कि आखिर एक राजेस खना साहिब का पैर हाथ क करने लगे कि भीया इस सच में हीरो कैसा होता है उनको लोग छोने लगे और एक दो नहीं बल कि लाखों का भीर एफिलिम गाव में सुटिंग होना था अदुसमन और उस वक्त सुरच्छा का कोई इंतिजाम किया गया नहीं था और इस फिलिम में राजेस्खना सहीब के साथ अभिनित्री मुम्ताज थी और उस भीर में राजेस्खना सहीब इतने परसान होने लगे या यू कहलेजे कि उनका दम घुटने लगा राजेस्खना सहीब अवाज तक लगाने लगे कि बचाओ बचाओ काका हैरान होगे थी उस दिन लेकिन अभिनित्री मुम्ताज अपना तो सही है दूर से भी हम देख सकते हैं लेकिन पहले के लोग सुचते थे कि आखिर भया हिरू होता है कैसा पहले कि लोग उनको लग में जाके उनके पैर हाथ भी मतलब छुने लगते थे गाल भी पकरने लगते थे कि आखिर भया है क्या तो इसलिए उस भीर से जान अभीनित राजेस खना सहभ और अमिताब वचन का कई भी किसे मसूर है और आप इसी तरह जानना चाहते हैं राजेस खना सहभ और कोई भी अभिनेता के साथ या इनके साथ अभिनेतरी के साथ जुरा हुआ रोचक बाते अंसुनी किसे तो आप हुमें कॉमेंट वे पुछे हम आपको आप हमें जरूर कॉमेंट वे बताईएगा और इस वीडियो को शेरिट कीजिएगा और वीडियो बनाने में मेहनत लगता है तो आप जाते जाते इस चैनल को नीचे लाल बटन दबाकर फेरी में सबस्क्राइब कर लिजी